रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। रायसेन, तेज रफ्तार ट्रक ने युवक को कुचला, युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत। मृतक का नाम विनय सिंह ठाकुर, उम्र लगभग 35 से 40 वर्ष रही होगी। गुस्साए लोगों ने ट्रक में लगा दी आग। फायर ब्रिगेड की तीन गाड़ियों ने आग पर पाया काबू। स्टेशन रोड ओवर ब्रिज के पास की घटना है। मौके पर पहुँची पुलिस मामले की जाँच में जुटी। स्टेशन रोड पर चलते हैं तेज रफ्तार में ट्रक और डंपर। रायसेन के मंडीदीप थाना क्षेत्र का पूरा मामला है। रायसेन से Sharad Sharma की हमारी रिपोर्ट। दतिया से हमारे संवाददाता रवि दीप लिटोरिया की रिपोर्ट। भाजपा ने कलेक्ट्रेट का किया घेरा, माफिया विरोधी मुहिम का किया विरोध, सरकार पर लगाया पक्षपात कार्रवाई का आरोप। मध्य प्रदेश सरकार पर मुख्यमंत्री कमलनाथ द्वारा चलाए जा रहे माफिया विरोधी मुहिम का विरोध करते हुए शुक्रवार को कलेक्ट्रेट का घेराव किया गया और प्रदेश सरकार के विरुद्ध नारेबाजी कर प्रशासन अधिकारियों को माननीय राज्यपाल के नाम ज्ञापन दिया गया। शुक्रवार को प्रदेश भाजपा के आह्वान पर जिला भाजपा के संभागीय संगठन मंत्री केशव भदौरिया के नेतृत्व में स्थानीय रामलला मंदिर पर एकत्रित हुए तथा पदमार्च करते हुए नवीन कलेक्ट्रेट भवन पहुंचकर प्रदेश सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए कलेक्ट्रेट का घेराव किया। प्रदर्शन में घेराव करते हुए प्रदेश सरकार पर आरोप लगाते हुए भाजपा नेता सुकर्ण मिश्रा ने कहा कि प्रदेश सरकार यह स्पष्ट नहीं कर पा रही है कि छतरपुर से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। माफियाओं के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की। कलेक्ट्रेट कार्यालय छतरपुर में सौंपा ज्ञापन। भाजपा के पूर्व गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह हजारों हजारों कार्यकर्ताओं के सहित हल्ला बोला कमलनाथ सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। छतरपुर में भाजपा कार्यालय छतरपुर में एक सभा का आयोजन किया गया, जिसमें छतरपुर जिले के तमाम भाजपा के लोगों ने पूर्व गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह का साथ दिया और जहाँ पर श्री सिंह ने कहा कि मध्य प्रदेश में माफियाओं का बोलबाला है और असामाजिक लोगों पर असर पड़ रहा है, क्योंकि कांग्रेस की सरकार गरीबों का आशियाना रोजी रोटी छीन रही है, जिससे आज पूरे मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार खुलेआम तानाशाही का रवैया अपना रही है। और पूर्व गृह मंत्री।